जैसा कि मैंने आप सभी के काम में देखा है आपको shading करने में दिख्कत हो रही है और shading के साथ lines में वह बात नहीं है जो एक ड्रॉइंग को कम्प्लीट करने के लिए चाहिए तो आपको लाइन का काफी अच्छे से प्रैक्टिस करना जरूरी है लाइन के साथ साथ आप पैंसिल को कैसे होल्ड करें इन सारी चीजों को समझना काफी इंपोर्टेंट है कि मैंने यह लास्ट विडियो जो डाला है एसा होता नहीं है कोई भी काम आप जल्दी कम्प्लीट नहीं कर वाएंगे। उसमें काफी पेश्छ सिरू की जरूरत होती है अगर आप मूथी नहीं रखेंगे तो अपका काम बिलकुल अच्छा नहीं होने वाला है आपको ब्रैक्टिस बहुत सारी करने होगी है आपको तरीके से आप practice करेंगे कि आपके काम में improvement आएगा उसको फिल्कुल द्यान से देखेंगे जब भी यह ऑब्जेक्ट बगर देख रहें तो इसके बारे में हम अभी बताते हैं कि किस तरीके से क्या चीज का प्रेक्टिस करेंगे यहाँ पर सबसे पहले मैंने कहा है कि कोई भी बनाने के लिए इंपोर्डेंट होता है तो लाइन्स को समझना जरूरी है और लाइन्स के वाल एक डिरेक्शन में नहीं होता है जैसे कि मैंने कहा लाइन्स एक डिरेक्शन में नहीं होता है यह अगर आप लाइन खीच रहे हैं यह हो इस तरीके प्रैक्टिस आपको खूब सारा करना है इस तरीके के लाइन्स की प् प्रक्टिस करें रफ पेपर लें और उस पे खूब चारा इस तरीके का ड्रॉइंग आप बनाएं आप फिर आप वर्टिकल लाइंग बैगने ली भी जाएंगे पर उल्टा भी आएंगे यह देली आपको करना होगा डेली कम से कम आठ दस पर जिस तरीके की लाइन्स के प्रक्टिस कर रहे होंगे जैसे कर्ब इस तरीके लाइन्स जितना बना से जब सर्कल ड्रॉव करना है पहले यह लाइन्स की प्रेक्टिस जब आप कम्प्लीट कर लेंगे पो शेडिंग करने में दिक्कत नहीं होगी कि लाइन में मैंटर करता है आप ड्रॉइंग इसके बिना कर ही नहीं सकते हैं अगर मालो कि आपकी ये ड्रॉइंग की इन सब शरकल की प्रैक्टिस रहीगी तो यह वाले ऑबजेक्ट में आप सर्कल देख रहे हैं इतना इंपोर्टेंट रॉल है इसका मैं इस अबजेक्ट क प्राइंग बनके नहीं आता है तो इसका प्राक्टिस आप मैक्सिमम करें रोज करें रोजाना करें देखेंगे आपके काम में 8-10 दिन के बाद कितना इंप्रूप्मेंट आ रहा है ज्यादा इंप्रूप्मेंट होना सुरू हो जाएगा